पाइल्स एक खतरनाग बिमारी है बता दें कि ये दो तरह की होती है खोनी और दूसरा बादी ये बिमारी जादे तर पहले बुजूर कुमे हुआ करती थी लेकिन आप यूवस से लेकर बच्चे भी इसका शिकार हो रहे हैं ऐसा माना जाता है कि पाइल्स का सही समय पर बच्च ना किया जा सके तो ये बड़ा खतरा दे सकती है बादी बवसीर में रोगी के गूदा के आसपास या एक उससे अधिक मस्से होने लगते हैं इन मस्सों में बहुत दर्द होता है जबकि खूनी बवसीर में मस्से गूदे के अंदर होते हैं और मलतेयाक करते समय दर लिया जा सके तो चलिए आपको बताते हैं कि बवसीर के लक्षण क्या होते हैं कई दिनों तक कपस रहना अपच की समस्या होना मलत्याग की वार बार इच्छा होना गूदे पर पसीना आना मलशे में कुछ अठकने का एहसास होना मलशे के पास गाठ या काले रंग के मस्से हो मलत्याग के समय मस्सों का बाहर आना मल में खून आना गूदा में खुजली होना मल से बद्बू आना बवसीर दूर करने की घरेलू पायों की बात करें तो आपके खाने में फाइवर होना बहुत जरूरी है चाज जादा पिएं त्रिफला भी इस्तमाल कर सकते हैं जीरा प ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए चैनल से चुड़े रहें और बोल्ड सकाई को सब्सक्राइब करना ना भूले